चलिए गाइस तो आज हम बात करने जा रहे हैं हार्डवेयर शॉप की बिज़नेस को किस तरह स्टार्ट करें। तो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि आज की डेट में इलेक्ट्रिशियंस का सामान, प्लम्बिंग का सामान और कंस्ट्रक्शंस का सामान, इन तीनों सामान की बहुत ज़्यादा मांग है। तो गाइस हमने सोचा कि इस बिज़नेस को स्टार्ट किया जाए तो हमने इस बिज़नेस को स्टार्ट कर लिया है, जिसमें कि हमें इन सभी आइटम्स को लाना पड़ा जो कि सबसे ज़्यादा मांग है, जिसकी डेली रनिंग में यूज़ होता है, जो कि मिस्त्री हो, कंस्ट्रक्शंस के काम में यूज़ आता है, जिसके सामान जो कि है आपको कौचा है, लाइन डोरी है और अन्य अन्य प्रकार के सामान डेली यूज़ में होते हैं, हथौड़ी वगैरह है, टैप है, मेजरमेंट टैप और फेविकॉल वगैरह है, ये सभी आइटम्स को हमने इस शॉप में लेके आ चुका है। तो गाइस आपको इस वीडियो में दिखाया जाएगा और बताया जाएगा कि किस तरह इस बिज़नेस में किस आइटम्स को रखा जाए, किस आइटम्स की ज़्यादा मांग रहती है, किस आइटम्स को बेचा, किस रेट में बेचा जाता है और कितनी मार्जिन रहती है और इस बिज़नेस को स्टार्ट करने में कितना पैसा लग जाएगा, हमें ये सब बताएँगे आज हम इस वीडियो में। तो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आज की डेट में जो जो आइटम्स की मांग है उन आइटम्स को लेके आना है आपको, किसी थोक के व्यापारी से ही लेके आना है आपको। डिस्ट्रीब्यूटर ऐसा देखिए आप जो कि आपको अच्छा खासा रेट दे सके और आप उस कम रेट में आपको आइटम्स को दे सके और उस आइटम्स को बेच के आप अच्छी खासी इनकम ले सके। जो कि आप अगर अच्छा खासा बिजनेस चल रहा है आपका डेली यूज़ में तो आप चार पाँच हज़ार रुपये पर डे की इनकम ले सकते हैं काट पीट के। तो गाइस इस तरह से हमने इस कंस्ट्रक्शंस में उपयोग होने वाले लिक्विड को लेके आ चुका है। ये एक एक लीटर है, पाँच लीटर है, दो लीटर है, सभी आइटम्स को हमने लेके आ चुके हैं। इस तरह से हमने इस फर्नीचर में यूज़ होने वाले लिक्विड को भी लेके आ चुका है, टचवुड कह के है, इसको भी लेके आ चुके हैं हमने। और ये है यूपीवीसी फिटिंग जो कि आजकल प्लम्बिंग के सामान में यूज़ की जाती है। इस प्लम्बिंग के आइटम्स को हमने रैक में जमा चुका है। इस रैक को हमने बना लिया है। इस रैक की गहराई कम से कम आपने एक फीट रखना है इस तरह से। और ये जो आप देख पा रहे हैं कि इसका ये जो साइज़ है, इस साइज़ को कम से कम आपने आठ इंच रखना है और इस तरह से एक फीट रखना है। इस रैक को इस तरह बनवा लेना है। हमने इसे इस डिज़ाइन से बनवा लिया है। इस तरह से इस साइड में हमने यूपीवीसी का सामान रखा हुआ है, इस साइड में हमने सीपीवीसी का सामान रखा हुआ है, जिससे कि हमें एक बार में ही ढूँढने पे कस्टमर आए तो जल्दी से जल्दी सामान मिल सके। इसीलिए हमें इन्हें अलग अलग जमा के रख देना है। इस तरह से हमने इसे रख दिया है। इस साइड में हमने पीवीसी फिटिंग को रखा हुआ है, एसडब्ल्यूआर फिटिंग को रखा हुआ है। और ये जो है आप देख पा रहे हैं, ये मिस्त्रियों के यूज़ में होने वाला है आइटम्स, कौचा कहा जाता है जिसे कि कन्नी कौचा। इस तरह से हमने इन सभी आइटम्स को लेके आ चुके हैं। ये एसिड की बोतलें हैं रखी हुई, ये वाइंडिंग तार है जो कि कंस्ट्रक्शंस के काम में यूज़ किया जाता है।
ये है वाइट वाला तार और ये गार्डन पाइप्स, ये नारियल रस्सी, वाइट सीमेंट्स और ये है फ्रेम। ये है गाइस, ये जो दिखाई दे रहा है आपको अल्ट्राटेक वाला फ्रेम, ये फ्रेम आपको फैंसी में मिल जाएगा कलर वाइज और ये सादा फ्रेम है। इस तरह से हमने इसे रखा हुआ है और हमारा जो प्रोडक्ट्स रखा हुआ है सभी आइटम्स को हमने हमारी गोडाउन में रखा हुआ है। यहाँ पे डेमो के रूप में एक एक दो दो आइटम्स को रखा हुआ है इस तरह से। ये गार्डन पाइप है, उसमें इस बोरियों में एलडी पाइप लगा हुआ है। ये इंडियन सीट है जो कि प्लम्बिंग के काम में यूज़ की जाती है। ये सभी आइटम्स को थोड़ा थोड़ा हमने अपनी शॉप में लेके आ चुका है। गाइस, आपको इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए आपको कम से कम 200 से 300 स्क्वायर फीट का हॉल चाहिए आपको। उस हॉल में आप इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं और आपको बिज़नेस के लिए 400 से 500 स्क्वायर फीट का एक गोडाउन चाहिए जिसमें कि आप आइटम्स को रख सके। और इस तरह से हमने इन सभी प्लम्बिंग के और कंस्ट्रक्शंस के सामान को लेके आ चुके हैं। इस तरह से आपको रैक बनवा लेनी है। हमने इन रैकों को अलग अलग डिज़ाइन से डिज़ाइन किया हुआ है क्योंकि ये सब आइटम्स अलग अलग प्रकार के हैं, तो हमने सोचा कि इन सभी आइटम्स के लिए अलग अलग प्रकार की रैक को बनाया जाए। ये इस तरह से, ये इस तरह से हमने गार्डन पाइप को भी लेके आ चुके हैं और नट बोल्ट की भी रेंज को लेके कंपलसरी चल ही रहा है, इसीलिए हमने इन सभी आइटम्स को लेके आ चुके हैं। ये है नट बोल्ट खीले हैं, ये है नट बोल्ट, ये इधर में दिखाई दे रहे हैं आपको। हमने इन सभी एक ही रैक में सभी आइटम्स को रखा हुआ है। तो गाइस, आपको इस सभी आइटम्स को एक ही में नहीं रखना है, सभी को अलग अलग सिस्टमेटिक जमा के रखना है। इस तरह से हमने सभी को एक ही में ही रख दिया। हमारी रैक का काम चालू है, हम जल्दी ही रैक बनते ही सभी आइटम्स को अलग अलग कर देंगे। और ये है ऊपर में जो दिखाई दे रहा है S W R pipe, sprinkle pipe, ये है P V C pipe, agriculture pipe, U P V C pipe, C P V C pipe, C C S pipe, सभी को हमने अलग अलग रखा हुआ है। इस तरह से हमने ये जो कमोड दिखाई दे रही है आपको, ये इंडियन कमोड है जो कि शादी कमोड कहा जाता है। ये बहुत कम चलन हो गई है, इसकी मांग पहले बहुत ज़्यादा थी। ये एंग्लो है, इस एंग्लो को हमने भी ले आ चुके हैं। ये इस तरह से वालन है, इस वालन को भी लेके आ चुके हैं हम। ये जो देख रहे हैं आप, ये है, ये आपको दिखाई दे रहे हैं जो जो टूल्स, ये सभी आइटम्स को लेके आ चुके हैं हम। ये जो है, ये चाइना जाली कहा जाता है इसे। इस चाइना जाली को मच्छरों के लिए यूज़ किया जाता है, विंडो में लगाया जाता है। इस तरह से जो जो आइटम्स दिख रहे हैं, टीन की चादरें हैं, जालियों को ला चुके हैं हमने, सभी प्रकार की जालियां हैं। इस तरह से हमने इन कमोडों को भी लगा रखा है जो कि एक सोनाटा कंपनी की है, एक सियोन है। और ये जो देख रहे हैं आप गमला तुलसी वाला, इस तुलसी गमले को भी लेके आ चुके हैं। और बात की जाए घमेले की, तो घमेला भी लेके आ चुके हैं, बहुत अच्छी और बेस्ट क्वालिटी के हैं। इस इंडस कंपनी के घमेले को हम लेके आ चुके हैं।
जो कि क्वालिटी की बात की जाए तो बहुत बेस्ट क्वालिटी है इसकी, शाइनिंग भी बहुत बढ़िया है। इस तरह से हमने इस बिज़नेस को स्टार्ट किया है और आपको इस बिज़नेस को स्टार्ट करने में कम से कम पाँच से छः लाख रुपए की इनकम चाहिए और इस तरह से आप इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं। गाइस, जिस बिज़नेस में आपको प्रॉफिट हो वही बिज़नेस करिए। और मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप हार्डवेयर का बिज़नेस करना चाहते हैं तो हार्डवेयर का बिज़नेस बहुत ही अच्छा और बेस्ट बिज़नेस है। मैं तो बहुत अच्छा मानता हूँ इस बिज़नेस को, जिससे कि मुझे बहुत अच्छी प्रॉफिट होता है डेली का। मुझे तो डेली का चार से पाँच हज़ार रुपये पर डे का प्रॉफिट है इस बिज़नेस से। ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इस तरह से मैंने इसे सिस्टमेटिक जमा रखा है इंडियन सीट को एंड फ्लश टैंक वगैरह है सभी प्रकार के। ये जो देख पा रहे हैं आप, एक इलेक्ट्रॉनिक कांटा ले लेना है आपने, जिससे कि आप नाप तोल कर सके तार और खीले के और नट बोल्ट के वज़न को भी आप जमा सके। इस तरह से आपने इसे ला लेना है गार्डन पाइप की, जिसमें बहुत ज़्यादा मांग है। इस पीली रस्सी को भी लेके आ ले, ला लेना है, जिसकी बहुत ज़्यादा मांग है। हमने इन सभी आइटम्स को रखा हुआ है, जिसकी बहुत ज़्यादा मांग है। इन तालों को भी ला लेना है। एंड चिल्लर आइटम्स में देखा जाए तो मेरा मानना है कि 50 से 60 परसेंट मार्जिन है। और सबसे ज़्यादा मार्जिन बताई जाए तो इस प्लम्बिंग के सामान में ही है। इस तरह से हमने इस प्लम्बिंग के सामान को सिस्टमेटिक जमाया है, जिससे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है। और बात की जाए इनके पाइप की तो हम पाइप दिखाने जा रहे हैं आपको, देखिए। जैसे कि देख पा रहे हैं आप, ये है पाइप सीपीवीसी, यूपीवीसी सभी अलग अलग प्रकार का। ये सफ़ेद वाला जो पाइप दिखाई दे रहा है आपको, ये यूपीवीसी पाइप है। और ये जो दिखाई दे रहा है आपको हल्का येलो कलर में, ये जो है, ये सीपीवीसी पाइप कहलाता है। ये एक इंच, सवा इंच, आधा इंच, पौन इंच सभी को हमने रखा है इस तरह से इन पाइपों को। और ये जो है, ये जो सामने में डोर के लगता है, इन सभी स्टील पाइप को भी लेके आ चुके हैं हम इस तरह से। एच डब्ल्यू आर पाइप की भी फिटिंग्स वगैरह रखा है हमने। तो गाइस, आपने बिजनेस स्टार्ट करने से पहले इन्हें सभी को थोड़ा थोड़ा आइटम्स को रखना है जो कि रनिंग में है। इस तरह से आपको इन सभी आइटम्स को लेके आ जाना है, जो कि ये टैंक प्लम्बिंग के काम में यूज़ की जाती है। इस टैंक को भी लेके आ जाना है आपको एक दो पीस। ये हमने लेके आ चुके हैं इस दरवाजे को, जो कि एल्यूमिनियम का बना हुआ है। और ये जो आप देख पा रहे हैं विंडो, इन विंडो को भी लेके आ चुके हैं हम, जो कि इस तरह दिखाई दे रही है। ये सब एलडी पाइप रखा हुआ है। इस तरह से हमने इस विंडो को लेके आ चुके हैं। वाइट सीमेंट है ये। और ये इस पाइप को भी लेके आ चुके हैं जिसकी बहुत ज़्यादा मांग थी। इस तरह से हमने इस टैंक को और ये होल पास वगैरह है रखा हुआ। और आपने इस सीमेंट को भी लेके आ जाना है जिसकी बहुत ज़्यादा मांग है। गाइस, आपको सीमेंट और लोहे का बिजनेस भी बढ़िया है, बहुत अच्छा है। इसको इस कंस्ट्रक्शंस के काम में तो सबसे ज़्यादा मांगा जाता है। तो आपको इस सीमेंट को और देख रहे हैं हम कि हमारे पास तो लोहा एंडिंग एंडिंग में ही चल पा रहा है। तो हम इस लोहे को भी दिखा देते हैं आपको किस तरह रखवाना है। तो गाइस, जिस तरह से आप देख पा रहे हैं कि हमने इस लोहे को इधर रखा हुआ है और ख़त्म होते आ ही गया है। हमारी गाड़ी एक दो दिन में बस पहुंच ही जाएगी। और देख पा रहे हैं जैसे कि आप, हमने ये तुलसी गमले को भी लेके आ चुका है, जो कि अभी दीपावली का सीज़न चल रहा है और इसकी मांग थी तो हमने इसे भी लेके आ चुका है। इस तरह से आपको इन सभी आइटम्स को रखना है। तो गाइस, ये था आज का हमारा टॉपिक। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। गाइस, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.